कामा क्षेत्र में लगातार गौ तस्करों के हौसले बुलंद होते जा रहे हैं, जहाँ आज गौ तस्करों ने कटीली झाड़ियों में बांधा एक नंदी, जिसके बाद पुलिस ने नंदी को कराया मुक्त। कामा कस्बा की टाउन चौकी के पास स्टेडियम के पीछे कटीली झाड़ियों में एक नंदी के रस्सी से बंधे होने के बाद गौ तस्करी की आशंका के चलते गौ सेवकों ने पुलिस को सूचना दी गई, जिसके बाद थाना अधिकारी देरावर सिंह भाटी मामले की जाँच में जुट गए। गौ सेवक पंडित निरंजन शर्मा ने बताया कि गुरुवार को प्रातः कस्बा के कोर्ट ऊपर स्टेडियम के ऊपर कटीली झाड़ियों में एक नंदी रस्सी से बंधा हुआ नजर आया। मौके पर पहुंचकर देखा तो ऐसा प्रतीत हुआ कि गौ तस्करों ने नंदी को कटीली झाड़ियों में बाँध दिया है और रात्रि में ले जाने का प्रयास किया, लेकिन ले जाने में असफल रहे। कामा थाना अधिकारी देरावर सिंह भाटी ने बताया कि पुलिस जाब्ते के मौके पर पहुँच गए और नंदी रस्सी तोड़कर आक्रोशित हो गया। पुलिस कर्मियों ने लोगों को नंदी की तरफ जाने से रोक दिया तथा वन विभाग टीम को सूचना दी गई। मौके पर लोगों की भीड़ जमा हो गई। कामा थाना अधिकारी देरावर सिंह भाटी ने बताया कि पुलिस के द्वारा लगातार प्रभावी गश्त की जा रही है। जगह जगह नाकाबंदी भी रात्रि में जारी रहती है। नंदी को कटीली झाड़ियों में बाँध दिया गया तथा जो रस्सी तोड़कर मुक्त हो गया है। गौ तस्करों के विरुद्ध कामा थाना पुलिस लगातार प्रभावी कार्रवाई कर रही है, लेकिन गौ तस्करों के कामा क्षेत्र में लगातार हौसले बुलंद होते जा रहे हैं। जहाँ कामा के काम सैन स्टेडियम के पास कटीली झाड़ियों में एक गौवंश को गौ तस्करों द्वारा रात्रि में बाँध दिया गया, जिसे ले जाने के भी प्रयास किए होंगे, लेकिन ले जाने में सफल नहीं हो पाए। इसके बाद सुबह लोगों ने गौ सेवकों को सूचना दी। गौ सेवकों ने मौके पर पहुंचकर कामा थाना पुलिस को सूचना दी। इसके बाद कामा थाना अधिकारी देरावर सिंह भाटी पुलिस जाब्ते के मौके पर पहुँच गए और पूरे मामले की जाँच में जुट गए। यहाँ कामा कस्बा में पुलिस द्वारा प्रभावी गश्त लगातार की जा रही है।
तो कल कहाँ थे देवेंद्र जी कहाँ घूम रहे थे? वो तो बिल्कुल पीछे भग रहा है।
आ जाओ।
कुछ नहीं है उसके।
पंडित जी वो बहुत घूर के मारे।
उसको घूमने दो।
रस्सा की बात है।
तरीका से करना नगर पालिका वाले ने।
नहीं रास्ता इतना सही तो है और
ना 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 बड़ो है। टूट गो टूट गो होगा ना बहुत बड़ो है
वो तो इतना ही सही है रास्ता तो अभी वो तो हमारे पीछे भगा बड़ी मुश्किल से जान बचाई।
बड़े मुश्किल से ही साइड हुई है।
वो एक बार क्या कुछ तो अपने से वो चमक गया। पब्लिक को देखी ना। अब इसको।